प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। भवानी जगदम्बा आप सबके कार्यों को पूर्ण करें और जितने भी साधक इस वक्त ये कार्यक्रम देख रहे हैं सभी को मनोवांछित इच्छाएं पूर्ण हों। आज का पंचांग 20 नवंबर 2019, दिन बुधवार, कृष्ण पक्ष, मार्ग शीर्ष, संवत 2076। तिथि आज अष्टमी है, आज व्रत अष्टमी का रहेगा। नक्षत्र मघा, आज का राहुकाल 12 से 1:30। दिशाशूल उत्तर पूर्व दिशा। देखिएगा दर्शकों, नाना भांति के सब्जेक्ट हैं, नाना भांति के टॉपिक हैं और नाना भांति के इस ज़माने में दुख हैं। किस प्रकार से इस जीवन को हम समझें, किस प्रकार से अपने आने वाले कल को हम समझें और किस प्रकार से हम अपने जीवन में बहुत कुछ करते रहें। ये मानव का शरीर, ये मानव का तन, ये चोला, आप माने ना माने, हमें बहुत मुश्किल से मिलता। वो बात अलग है कि हम दुखों में भी जीते हैं और सुख में तो हम जी ही लेते हैं। इंसान अंदर से कितना मीठा है, इंसान अंदर से कितना मधुर है, एक पैमाना इसे नापने का हमारी हथेली में कुदरत ने लगाया है, जिसका नाम होता है हार्ट लाइन, हृदय रेखा। इंसान की हथेली में व्याप्त हृदय रेखा, ये हृदय रेखा होती है, यह ये हृदय रेखा व्यक्ति की गहराई को माप लेती है। आपकी हथेली में मुख्यतः 8 रेखाएं होती हैं, 14 गौण रेखाएं होती हैं और भी अनेकों बहुत छोटी-छोटी रेखाएं, संकेत, चिन्ह होते हैं। लेकिन 8 मुख्य रेखाओं में हृदय रेखा अपना एक विशाल स्थान रखती है। कैसे? भारतवर्ष में भारतीय ज्योतिष शास्त्र में कह लें या सामुद्रिक शास्त्र भी इसको कहते हैं, पामिस्ट्री को, भारतीय सामुद्रिक शास्त्र के हिसाब से आयु रेखा अलग होती है, जो अंगूठे को गोलाई से घेरती हुई नीचे की तरफ चलती है, ये आपकी आयु रेखा होती है। हर व्यक्ति की हथेली में होती है, किसी की छोटी होती है, किसी की बड़ी होती है। हम इसको आयु रेखा मानते हैं। पाश्चात्य जो विद्वान हैं, विदेशी जो पामिस्ट हैं, वो हृदय रेखा को आयु रेखा मानते हैं। हृदय रेखा आपकी हथेली में ऊपर की तरफ जो ये बड़ी सी रेखा होती है, ये हृदय रेखा होती है। हमारे सभी दर्शक जानते हैं, ये सारी चीज़ें हमने आपको समझा रखी है। उनकी बात भी सही है। क्यों? हार्ट लाइन, हृदय यदि धड़क रहा है, टेम्परेचर हृदय के अंदर धड़कन है तो व्यक्ति जीवित है। हृदय की धड़कन बंद, हृदय की गति बंद, तो व्यक्ति की सांसें बंद और व्यक्ति की लीला समाप्त हो जाती है। तो आयु रेखा भी उसको कह सकते हैं, लेकिन हम आयु रेखा को डिफरेंट मानते हैं, वो हृदय रेखा को आयु रेखा मानते हैं। कहने का भाव कि हृदय रेखा अपने आप में आपकी आयु संजीवनी शक्ति की भी द्योतक है और आपके हृदय की विशालता की भी द्योतक है। आपका मन कितना मधुर है, आपकी सोच कितनी मधुर है, आपकी हृदय रेखा से कोई भी आपको पकड़ सकता है। कुछ नमूने पेश करता हूं। यही हृदय रेखा किसी भी व्यक्ति के हाथ में, नर हो नारी हो, बालक हो बड़ा हो, ये हृदय रेखा जितनी छोटी होगी, बहुत छोटी छोटी हृदय रेखा भी हमने देखी है, किसी चोट लगने की वजह से नहीं, जन्म से ही हृदय रेखा अगर किसी व्यक्ति की दोनों हथेलियों में शॉर्ट है, छोटी है, हृदय की विशालता में लोलुपता आती है, व्यक्ति संकुचित दिमाग का हो जाता है। कई बार कंजूसी भी ऐसे व्यक्तियों में पाई जाती है और कई बार कंजूसी के साथ साथ कृपणता और कृपणता के साथ साथ कई बार गरीबी, अभाव भी इस प्रकार की रेखा में देखने को मिलता है। कहने का भाव, ये रेखा जितनी बड़ी होगी और जितनी गोल आकृति की होगी, गोल आकृति में ये रेखा पहुंचती कहाँ तक है? हथेली को पार ना करे, ये ध्यान रखें, ये रेखा हथेली को पार ना करे। अब ये रेखा या तो आपकी मिडिल फिंगर तक जाएगी या आपकी इंडेक्स फिंगर तक जाएगी। इंडेक्स फिंगर तक भी आए बहुत अच्छी है, या मिडल और इंडेक्स फिंगर के बीच में चली जाएगी।
बहुत अच्छी है, लेकिन केवल रिंग फिंगर तक रहे अच्छी नहीं, और केवल लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में चली जाए वो भी अच्छी नहीं। अभाव दिलाती है धन का, मलकियत का अभाव रहता, और जीवन में जो शान और शौकत मिलनी चाहिए, जीवन में जो आनंद मिलना चाहिए, उस आनंद को ये भंग कर देती है। ये रेखा प्रेम प्रदायिनी रेखा भी कहलाती है। ये रेखा प्रेम प्रदायिनी, प्रेम को बरसाने वाली रेखा भी होती है। किसी भी व्यक्ति की हथेली में जितनी सुंदर, जितनी स्पष्ट ये रेखा होगी, उतने ही उस व्यक्ति का दिल मिठास से लबालब भरा होगा, उतना वो व्यक्ति मीठा होगा संसार के प्रति, विश्व के प्रति, किसी दूसरे व्यक्ति के प्रति और भगवान की भक्ति भावना के प्रति, अपने गुरु के प्रति ऐसा व्यक्ति सदैव नतमस्तक होता रहता। इतनी अच्छी ये रेखा होती है। और वही वाली बात है, हृदय नहीं तो जीवन नहीं। दिल सबके पास है, लेकिन दिलदारी किसी किसी के पास होती है। दिलदारी सबके पास नहीं होती है। दिल तो सबके पास धड़क रहा है, लेकिन उस दिल में मिठास, उस दिल में प्रेम सबके पास नहीं होता। जिसके हृदय में प्रेम है, मज़ा तो तब है ना। अब ये रेखा अगर कटी हुई हो या रेखा खंडित हो, टूटी हुई हो, बिल्कुल टूट गई हो, ये वास्तविकता है, इसका नाम हृदय है। हृदय टूटेगा। कई बार प्रेम में हृदय टूटता है। हम किसी से बहुत प्रेम करते हैं, चाहे वो हमारा अपना है, पति है, पत्नी है, पिता है, पुत्र है, भाई है, मित्र है, लवर है, स्नेही है, हृदय टूटेगा, टूट करके रह जाएगा, बहुत बुरी तरह से टूट जाएगा, धोखा मिल जाएगा, कोई हमें चीट कर लेगा। तो लेकिन ये एक मीटर होता है, उसको नापना पड़ता है कि वो काम किस वक्त होगा। आपका हृदय टूटेगा, आपका यानी कि कोई काम बिगड़ेगा, भगवान न करे ऐसा हो किसी के साथ, लेकिन वो कब होगा उस चीज़ को एक अच्छा पामिस्ट बता देता है कि आपके साथ ये घटना घट सकती है। कई बार आ, हम किसी पार्टनरशिप के साथ, बहुत बड़ा पार्टनरशिप में जाना चाहते हैं, बहुत बड़े पैसा लगा करके हम उसके साथ कुछ करना चाहते हैं, धोखा मिल जाता है। अगर हृदय रेखा खंड खंड है तो पार्टनरशिप के लिए हम लोग राय नहीं देते। बच्चे कई बार लव मैरिज के लिए आमादा हो जाते हैं, जहाँ प्रेम करते हैं वहीं से धोखा मिल जाता, परिवार भी परेशान हो जाता।
तो बहुत सारी बातें हैं, अगर कहीं ऐसा है तो हमें उसका सॉल्यूशन चाहिए, हमें उसका सॉल्यूशन कर लेना चाहिए। सॉल्यूशन है, ये वास्तविकता है। भाई हमारे हाथ पैर की कई बार जो बोन्स हैं वो ब्रेक हो जाती हैं, हड्डी टूट जाती है, प्लास्टर लगता है, हम ठीक हो जाते हैं। बर्तन टूट जाता है, फूट जाता है, लीकेज हो जाती है, लीकेज दूर कर दी जाती है, ठीक हो जाता है। तो ऐसे ही आपकी हथेली में अगर ये हृदय प्रेम प्रदायिनी रेखा भी टूटी हो, खंडित हो, अस्पष्ट हो, स्पष्ट ना हो, तो उस स्थिति में भी उससे संबंधित हमें कुछ उपाय कर लेने चाहिए। इसका फर्क आपके पंचम भाव पर पड़ेगा, आपके प्रथम भाव पर पड़ेगा और इसका असर आपके अष्टम भाव पर भी पड़ेगा। प्रथम, पंचम, अष्टम। प्रथम आप, आपकी बॉडी, आपका स्वभाव, पंचम मन बुद्धि विवेक और पेट, और आपका अष्टम आपकी आयु, आपका संजीवन। बहुत लोगों को जल्द जल्द हार्ट अटैक आता है, बहुत लोगों को हार्ट से संबंधित तकलीफ रहती है, बाईपास सर्जरी हो जाती है, है ना। बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है, स्टंट पड़ जाते हैं हृदय में। तो ऐसी स्थिति में भी आपकी हृदय रेखा अच्छी नहीं है। हार्ट की बीमारी ना हो उसके लिए पहले से इंतजाम हो जाता। बहुत लोग सोचते हैं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। संसार में क्या नहीं हो सकता, सब कुछ पॉसिबल है, बस उसका वे, उसका रास्ता चाहिए। आप जिस ताले की चाबी लगा करके जेब में घूमते हैं ना कि मेरा घर सुरक्षित हो गया, लेकिन चोर उस ताले को भी खोल लेते हैं, आपकी बंद तिजोरी को भी खोल लेते हैं, सुरक्षित भवन को भी उसमें सेंध लगा देते हैं। तो हर चीज़, हर व्यक्ति के पास हर चीज़ का इलाज हो गया। तो ऐसे ही शास्त्र में आपके दुख हैं, आपकी आपकी समस्याएं हैं, समस्याएं हैं तो समाधान है, समाधान है तो समस्याएं भी होती रहेंगी, है ना। तो आपकी बीमारियां हैं तो आयुर्वेद में चिकित्सा शास्त्र भी है, रोग है तो उसकी औषधि भी है, है ना। हर चीज़ का, हर चीज़ का इलाज बना है। तो ऐसे ही भगवान न करे किसी की हार्ट लाइन ऐसी हो या उसे ऐसा संदेशा अंदेशा हो तो वहाँ किसी अच्छे पामिस्ट से राय लेकर के उस समस्याओं से बाहर आ जाना चाहिए। दूसरी बात, इसी हृदय रेखा पर रेशे रेशे निकले हों, जैसे आपने देखा मूली में, गाजर में रेशे रेशे निकले होते हैं। तो अगर ऐसे रेशे रेशे हार्ट लाइन से निकलते हैं, बड़ा मीठे आप आदमी हैं, बहुत भावना और कल्पनाशील आप व्यक्ति हैं, और बहुत आपके हृदय में दुख है। मोटी मोटी सी हृदय रेखा हो, कहीं ना कहीं हल्की सी उसमें कुछ कुछ रूट्स नज़र आती हों, बड़ा भावुकता के साथ आप जीवन जी रहे हैं। बहुत निर्मल मोम जैसा हृदय है आपका। यस, बहुत लोग जब हमें अपना हाथ दिखाते हैं, आपके जीवन की पूरी हिस्ट्री हमारी मनोमस्तिष्क में उकर करके सामने आ जाती है। आप क्या हैं, आप अंदर से कैसे हैं, बाहर से कैसे हैं, सारी चीज़ें व्यक्ति की हाथ देखते ही, दृष्टि पड़ते ही दृष्टिगोचर होने लगती हैं। तो मेरे दर्शकों, कहीं भी जीवन में किसी भी तरह का दुख हो, तकलीफ हो, हृदय टूटता हो, मन महसूस करके रहना पड़ता हो, मानसिक तकलीफें हों, आर्थिक तकलीफें हों, तो हमें कहीं ना कहीं, अब ये तो मैंने एक रेखा की थोड़ी थोड़ी सी बातें बताई हैं, कम से कम एक हज़ार पॉइंट हैं हृदय रेखा के ऊपर जो समझाने वाले हैं। अभी तो मैंने एक मुख्तलिफ से तकरीबन चार पाँच पॉइंटों पर ही आपसे मैंने बात की है। हज़ारों पॉइंट है हृदय रेखा के, हज़ारों पॉइंट है आयु रेखा के, हज़ारों पॉइंट है मस्तिष्क रेखा के, बहुत सारी बातें हैं। खैर, आप हमारे ये कार्यक्रम देखते रहिए, धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें हम आपको सिखाते रहेंगे। अच्छी चीज़ें आपको आनी चाहिए। भले आप पामिस्ट मत बनना, आप मत देखना किसी का हाथ, लेकिन आ, किसी चीज़ को सीखने में क्या जाता है भाई। हमें भी नहीं पता था हम क्या करेंगे, लेकिन हमने किसी ज़माने में, खैर ईश्वर की कृपा से ये सब चीज़ें आई, तो मन होता है हम तुम्हें सिखाएं, सबको सिखाएं, सबको बताएं। तो आप बस यही है कि सब्जेक्ट के रूप में सुन लिया करें और किसी के साथ कुछ नकारात्मक हमारे मुंह से निकल जाए हमें क्षमा करें, तो आप वहम ना किया करें। अगर ऐसा किसी के साथ होता हो या किसी को ऐसा कोई वहम रहता हो, हृदय से संबंधित तकलीफ रहती हो, तो आदित्य हृदय स्तोत्र ऐसे व्यक्तियों को पढ़ना ही पढ़ना चाहिए। ऐसे व्यक्तियों को सूर्य की साधना करनी चाहिए। ऐसे व्यक्तियों को तांबा पहनना चाहिए। कम से कम दो चार तो उपाय आप कर सकते हैं। हर रविवार ऐसे व्यक्तियों को, पक्षियों को टूटा हुआ दला हुआ गेहूं डालना चाहिए। सूर्य के बीज मंत्रों का पाठ करना चाहिए। सूर्य को तांबे के कलश से जल देना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग कर सकते हैं। आइए दर्शकों, समय हो चला है आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में हम जुड़ते हैं भगवान श्री राम से।
ॐ रामो राजमणि सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेण विहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामा नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽम्यहम्। रामे चित्तलया सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर।
राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। आदो राम तपोवनं दिगमनं हत्वा मृगं काञ्चनं वैदेहीहरणं जटायुमरणं सुग्रीवसंवासनं बाले निग्रहणं समुद्रतरणं लङ्कापुरे दाहनं पश्चाद्रावणकुम्भकर्णहननम् एतद्धि रामायणम्। एतद्धि रामायणम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान श्री राम की कृपा, राम दरबार की कृपा आपके ऊपर बरस रही है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलने सामान्य हो जाए। दर्शकों, आज का टॉपिक बस इतना ही रखते हैं। बहुत गहरे टॉपिक हैं ये, बहुत बड़े हो सकते हैं। आप हमारी ध्यानमाला से ज़रूर जुड़ा करें, इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और यदि आप व्यक्तिगत तौर पर आपका कभी मन हो मिलने के लिए या कहीं आप दूर दराज रहते हैं तो ऐसी स्थिति में आप संस्थान से कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। इतना ज़रूर कहूँगा, अपनी या बच्चों की, ख़ासतौर से बच्चों के लिए आप हमारे संस्थान से वैदिक जन्म पत्रिकाएँ ज़रूर बनवाया करें। क्यों? उसमें जो भी समस्याएं होती हैं तो हम आपके साथ फ़ोन पर डिस्कस कर लेते हैं, ताकि आप उन उपायों को एक समय रहते कर सकें, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु, माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।